नमस्ते मेरा नाम अप्रिदेश की राजथानी फूपाल से भार्ती जनता पाल्टी की युवा कारे करता आदर्णी ये राश्ट्री संगटन मंत्री श्री बियार संतोज जी और आदर्णी ये मुख्य मंत्री श्री शिव्यासिंजी चोहान मैं आपको साधर प्रणाम करती हूँ मैं अपने आपको भारत भूमी की सेवा के लिए और संगठन की सेवा के लिए समर्पित करना चाहती हूँ इसी से सम्मंधिर मैंने अपने छोटे से कस्बे से निकल करके फोपाल की भूमी पर आक करके संगठन के कार को करने का प्रयास किया है मैं 24 घंटे में से 18 घंटे संगठन की गती विध्यों के पारे में सोच विचार करती हूँ अपने राजनितिक ज्यान को बढ़ाने के लिए मैं भारती जनता पालिटी की नाना जी देशनु पुस्तकाले में जा करके पुस्तके अध्यान करती हूँ और अर्चना प्रकाशन से पुस्तके खरीद कर भी अध्यान करती हूँ लेकिन कुछ महिनों से मेरे साथ में जो अभध्र व्यवहार हो रहा है उस पुस्तकाले में वो बहुती निंदमी है सबसे पहले तो मैं आपको यह बताना चाहती हूँ कि पुस्तकाले में एक सज्जन बुजुर्ग ने 12 मार्च 2021 को शुक्रवार के दिन मेरे साथ में अभध्र व्यवहार किया मेरे बाजू में आकर के वे बेट गए और उन्होंने मेरी जांग के उपर अपने जांग रख दी कई बार उन्होंने मुझे अपने घर पर आने का भी न्योता दिया और वे यह भी कहते थे कि तुम्हारे पास में मोटर साइकल है इसलिए तुम मुझे मोटर साइकल से मेरे घर तक छोड़ दिया करो और यही डोरी उन्होंने मेरी एक साथी के उपर भी डाली है आईए आप उसी से सुन लिजे कि उसके साथ में क्या व्यभार हुआ है आईए आप नमस्ते मैं आईपादी के साथ पुस्तकाला गई थी वहाँ पर एक बुजिरगवेक्ती था जो मुझसे मिठी मिठी बात की बाद में मेरे से नंबर ले लिए और फिर उन्होंने